क्या हाल है साथियों, मैं विकास तोमर आपके अपने trust channel study for civil services के आज आपके समक्ष लेके आ गए हैं। पार्ट नंबर ये है बत्तीस, किसका? Industrial relation and labour laws का डिटेल्ड वीडियो जो सीरीज है टोटली फ्री है आप लोगों के लिए। यूट्यूब पे इसको पूरा देख डाला। सबसे ज़्यादा वेटेज इसी Industrial Relation और Labour Laws के ही क्वेश्चन का होगा, देखिएगा आप एग्जाम में, ठीक। तो आपके कम से कम बाईस तेईस क्वेश्चन इससे आने की संभावनाएं हैं। अगर आपने पूरी सीरीज देख ली तो आप कम से कम 95% क्वेश्चन आप सही कर लेंगे, ठीक। तो आगे बढ़ने से पहले आज का टॉपिक जो है, हम लोग आप लोग को एक हम्बल रिमाइंडर देना चाहते हैं कि EPFO 2020 और यूपीएससी 2021 का हमारा नए Paid ग्रुप चल रहे हैं और ये कंप्लीट Paid ग्रुप है। इसमें टेस्ट सीरीज भी मिलेगी आपको, स्टडी मटेरियल भी मिलेगा और डेडिकेटेड डिस्कशन ग्रुप भी मिलेगा, जिससे कि आपको पर्सनल गाइडेंस पूरा तरीके से दिया जाएगा। स्टडी मटेरियल आपको पीडीएफ फॉर्मेट में सारा कुछ दिया जाएगा, कुछ और कहीं से आपको कुछ भी नहीं लेना है। टेस्ट सीरीज आपकी जो है उसमें सेक्शनल टेस्ट होगा, फुल लेंथ टेस्ट होगा और EPFO में तो वीकली टेस्ट भी होता है। इसके अलावा एमसीक्यू प्रैक्टिस करने के लिए कई सारे दिए जाएंगे, ठीक। टेस्ट सीरीज और स्टडी मटेरियल दोनों ही हिंदी इंग्लिश दोनों ही में ही हैं, ठीक। अगर आप लोग को ज्वाइन करना है तो eight five six four double eight zero five three zero और nine six nine six zero double six zero eight nine पे कॉल करके आप लोग एडमिशन ले सकते हैं। तो चलिए चलते हैं अपने टॉपिक पर। आज का टॉपिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपका वर्कर का पार्टिसिपेशन मैनेजमेंट में, इससे रिलेटेड है, इससे क्वेश्चन आएगा ही आएगा। देखिए यहाँ पे इंडस्ट्रियल डेमोक्रेसी की जब बात होती है कॉन्सेप्ट, उस ये किसने कॉन्सेप्ट दिया था? सिडनी एंड बीट्राइस वेब ने, ठीक। ये खुद में एक क्वेश्चन हो सकता है ये। अब देखिए डेमोक्रेसी का मैंने आप लोगों को शुरुआती उस वीडियोस में बताया है कि जब आप डिसीजन मेकिंग कर सकते हैं, ठीक। अब इंडस्ट्रियल के परफॉर्म परिप्रेक्ष्य में अगर बात करेंगे तो कौन डिसीजन मेकिंग कर सकता है? मैनेजमेंट, यानी कि नियोक्ता वाले तो करते ही करते हैं। अगर एम्प्लॉय, कामगार, वर्कर्स भी अगर डिसीजन मेकिंग में आ जाए तो ये Industrial Relation में डेमोक्रेसी की बात होगी, ठीक। तो वर्कर का पार्टिसिपेशन इन मैनेजमेंट जो है ये इसके लिए बहुत ही बड़ा एक कारगर हो सकता है, टूल की तरह काम कर सकता है इंडस्ट्रियल डेमोक्रेसी के लिए, ठीक। Sharing of decision making power by workers through their representative in the entire range of activities of an organisation by direct और इनडायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट, ठीक। Worker participation मैनेजमेंट में क्या मतलब है कि हर डिसीजन जो लिया जा रहा है या फिर जो डिसीजन लेने की पावर है उसमें वर्कर्स भी अपने कुछ रिप्रेजेंटेटिव, अब सब वर्कर तो नहीं बैठ सकते भैया डिसीजन मेकिंग में, तो वर्कर आपस में कुछ लोग को जो है डेलीगेट बना के चयनित करके अपना भेज देंगे, मैनेजमेंट के साथ में बैठ के वो लोग जो है डिसीजन मेकिंग पावर करेंगे और मतलब कि अपना इन्फ्लुएंस रखेंगे, अपना इन्वॉल्वमेंट रखेंगे डायरेक्टली या फिर इनडायरेक्टली। ये होता है किसकी डेफिनेशन है? Worker participation in management, ठीक, ये वाली चीज़ है, ठीक। अभी देखो इसमें ऑब्जेक्टिव क्या होता है, उद्देश्य क्या है? प्रबंधन में श्रमिक की भागीदारी, Worker Participation in मैनेजमेंट जो है WPM के उद्देश्य क्या है? शक्ति का साझाकरण, मतलब पावर ऑफ द शेयरिंग, स्टिमुलेट कॉपरेशन, सहयोग को बढ़ावा देना, श्रम प्रबंधन, संचार को बढ़ावा देना, ले, इंक्रीज लेबर मैनेजमेंट कम्युनिकेशन, आपस में बातचीत भी तो करो, ठीक। कोई भी सजेशन है, कोई भी पावर है तो उसको साझा करो, एक दूसरे को भी मान के चलो कि हाँ वर्कर को, क्योंकि दोनों ही वर्कर और एम्प्लॉयर नियुक्त है, दोनों ही आपस में इंटरडिपेंडेंट हैं, एक किसी एक से गाड़ी नहीं चल सकती, ठीक है। और दोनों का फ़ायदा जो है, एक का फ़ायदा जो है सिर्फ हो रहा है, दूसरे का हो रहा है तो वो भी गड़बड़ है। दोनों का ही फ़ायदा हो वो सबसे बढ़िया सतत, अ, मतलब डेवलपमेंट है और आपका सस्टेनेबल डेवलपमेंट है, ठीक। एम्पावरमेंट ऑफ द एम्प्लॉयज़, ये WPM का उद्देश्य है कि कर्मचारियों का सशक्तिकरण होना चाहिए, औद्योगिक शांति को बढ़ाना चाहिए, ठीक, यानी मतलब लॉकआउट, स्ट्राइक, प्रोटेस्ट ये सब नहीं होना चाहिए। अच्छा, टाइप्स क्या है वर्कर पार्टिसिपेशन मैनेजमेंट के, ठीक, प्रकार बताइए। तो आईएलओ के दौर के अनुसार जो है इंडिया आप, आपका इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के अनुसार एक तो डायरेक्ट पार्टिसिपेशन हो सकता है, यानी कि प्रत्यक्ष भागीदारी, इनडायरेक्ट रिप्रेजेंटेटिव पार्टिसिपेशन भी हो सकता है। जैसे इंडिया की डेमोक्रेसी क्या है, इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी है। क्यों कि है, जैसे लोकसभा में क्या होता है कि कई लोग चुन के एक अप, अपना एमपी बनाता है, एमपी जो है रिप्रेजेंट करता है लोगों को, तो लोग डायरेक्टली तो जाके नहीं बैठते हैं प-, स-, अपने संसद में। तो उसी तरीके से वर्कर्स जो है अपना कोई रिप्रेजेंटेटिव जो है भेज देते हैं पार्टिसिपेट करने के लिए, मैनेजमेंट के साथ में डिसीजन मेकिंग करने के लिए, तो इसको बोलेंगे अप्रत्यक्ष प्रतिनिधि भागीदारी, ठीक। Indirectly through trade union works council, अब ये देखो ये इनडायरेक्टली वर्क करता है ट्रेड यूनियन के थ्रू, ठीक है। आपका वर्कर जो है ट्रेड यूनियन के थ्रू जो है अपना ब-, अपनी बात रखते हैं, ठीक है। और इसमें कौन-कौन से होते हैं, ट्रेड यूनियन और आपका वर्क काउंसिल होती है, जॉइंट कंसल्टेटिव कमेटी होती है, ठीक। ट्रेड यूनियन के थ्रू काम कर सकते हैं, बात रख सकते हैं, वर्क काउंसिल के थ्रू बात रख सकते हैं, अपनी जॉइंट कंसल्टेटिव कमेटी के थ्रू रख सकते हैं, ठीक। तीसरा क्या है, आईएलओ के अनुसार तीन पार्ट हैं इसके टाइप्स। वित्तीय भागीदारी यानी कि फाइनेंशियल पार्टिसिपेशन है, take place through profit sharing और स्टॉक ओनरशिप। किसी इंडस्ट्री में कितना प्रॉफिट हो रहा है उसके हिसाब से भी कर सकते हो, भागीदारी हो सकती है, ठीक। या फिर मतलब देखिए अगर उन्होंने कह दिया कुछ भी कि मतलब प्रॉफिट जो है दस परसेंट हुआ या सौ रुपये का प्रॉफिट हुआ तो हम वर्कर्स को कितना देंगे, कितना मतलब आप लोग को मिलेगा, वो, वो भी हो सकता है। फाइनेंशियल पार्टिसिपेशन भी हो सकता है, या फिर स्टॉक ओनरशिप मतलब कि आपका जो है उसमें कितना स्वामित्व मिल रहा है कंपनी में, कितना स्टॉक है, ठीक। एंड सेन जो है उनके अनुसार क्या है, ठीक, सेन जो हमारे इंटेलेक्चुअल हैं, बुद्धिजीवी हैं, उनके अनुसार क्या है, तीन तरीके के टाइप होते हैं इनके अनुसार भी। आपका किसका, वर्कर्स पार्टिसिपेशन एंड मैनेजमेंट का, यानी कि वर्क कर्मचारियों की भागीदारी प्रबंधन में। क्या है, सुपरफिशियल पार्टिसिपेशन यानी कि सतही भागीदारी होती है। इसमें क्या है, जानकारी साझा की जाती है और सुझाव योजनाएँ सुझाई जाती हैं योजनाएँ, ठीक। इन्फॉर्मेशन का शेयरिंग हो जाएगी कि मतलब दोनों अपना नियोक्ता और एम्प्लॉयज़, ठीक, कर्मचारी और एम्प्लॉयर जो है ये दोनों लोग आपस में इन्फॉर्मेशन शेयर करते हैं, पार्टिसिपेशन, और स्कीम्स को सजेस्ट करेंगे कि भला हो जाए एक दूसरे का, ठीक। इंटरमीडिएट पार्टिसिपेशन यानी कि मध्यवर्ती भागीदारी, इसमें क्या होता है, प्रतिबंधों के मुद्दों पर सौदेबाजी, परामर्श एकत्र करना शामिल करना शामिल होता है, ठीक। प्रतिबंध के मुद्दों पर इन्वॉल्व्स कलेक्टिंग Bargaining and consultation on restriction issues, ठीक, मतलब जो भी रिस्ट्रिक्शन लगाई जा रही हैं उन सब पे जो है जो है आपका परामर्श होगा और साथ ही साथ कलेक्टिव बार्गेनिंग होगी, ठीक, सामूहिक सौदेबाजी की बात होगी, ठीक। इसके बाद रियल पार्टिसिपेशन, वास्तविक भागीदारी, इसमें क्या होता है, covers consultation on unrestricted issues and co determination on both restricted and unrestricted issues, ठीक। इसमें क्या होता है कि वास्तविक भागीदारी होती है, ठीक है ना, दोनों की, आपकी जो है वर्कर्स की भी और एम्प्लॉयज़ की, एम्प्लॉयर की सॉरी नियोक्ता की। उसमें क्या होता है कि कंसल्टेशन परामर्श होता है जितने भी अनरिस्ट्रिक्टेड इश्यूज हैं, मतलब पहले से मान लीजिए समझौता हो रखा है कि इन सब मुद्दों पे नहीं बात होगी, मान लीजिए वर्कर्स आके कह रहे हैं कि कैसे कैसे प्रॉफिट की शेयरिंग हो रही है, तो उस पर पहले से प्रबंधन ने कह रहा है कि प्रॉफिट शेयरिंग पे किस तरीके से काम होगा वो उस पर यहाँ पे बात नहीं होगी, किस पे, वर्कर पार्टिसिपेशन मैनेजमेंट वाले में, ठीक, चाहे वो जॉइंट काउंसिल में हो किसी भी थ्रू, तो उसमें क्या है कि ये रिस्ट्रिक्टेड वाला एरिया है, उसके अलावा जो भी रिस्ट्रिक्टेड अनरिस्ट्रिक्टेड एरिया इश्यूज हैं तो उस पर जो है परामर्श हो सकता है, ठीक। और इसमें जो है प्रतिबंधित और अप्रतिबंधित मुद्दों पर संहिताकरण को शामिल किया गया है, यानी कि को डिटर्मिनेशन जो है on both restricted and unrestricted issues, ठीक। इस को डिटर्मिनेशन हो सकता है आपका, चाहे रिस्ट्रिक्टेड हो चाहे अनरिस्ट्रिक्टेड इश्यूज हो, लेकिन परामर्श सिर्फ अनरिस्ट्रिक्टेड इश्यूज पे ही होगा, ठीक, ये वाली बात है। इसका लेवल ऑफ WPM, मतलब कि वर्कर का पार्टिसिपेशन मैनेजमेंट में हो रहा है तो उसके अलग अलग लेवल पे होगा ना, फ्लोर लेवल पे अलग होगा, उसको शॉप काउंसिल बोलते हैं, ठीक है। शॉप शॉप का मतलब इंडस्ट्रियलाइजेशन में जो है फ्लोर से रिलेटेड होता है, शॉप काउंसिल जो है फ्लोर से रिलेटेड मतलब सबसे नीचे, फिर उसके बाद बीच में कुछ ऊपर, फिर टॉप मैनेजमेंट ऐसे बोल बोलते हैं ना, वैसे ही यहाँ पे। तो यूनिट इंटरप्राइज, अब यहाँ पे यह है कि एक यूनिट बहुत बड़ा कोई वो है, उसमें एक इंडस्ट्री या फिर एक यूनिट या फिर एक इंटरप्राइज जो है, एक उद्यम जो है, उसमें होगा level of worker participation management. इसमें क्या होता है, कलेक्टिव बार्गेनिंग और वर्क्स कमिटी, इसमें वर्क कमिटी बनाई जाती है, ठीक। एक उसमें इंडस्ट्री के लेवल पे हो जाए तो उस पर क्या है कि इंडस्ट्रियल कमिटी, वेज बोर्ड, ये सब होते हैं। रीजनल लेवल पे हो गया पूरा, मतलब एक रीजन ही है इंडस्ट्रियल रीजन, जैसे कि आपका जो है जैसे मानेसर हो गया, ठीक, मानेसर जो है गुड़गांव में, ये इंडस्ट्रियल रीजन है एक तरीके का, ठीक। और उसके ऊपर और भी हो सकता है नॉर्दर्न इंडिया वाला काफ़ी बड़ा। फिर उसके बाद नेशनल लेवल पे, अच्छा रीजनल लेवल पे क्या है, स्टेट लेबर एडवाइजरी बोर्ड हो गया, ठीक। और आपका जो है नेशनल लेवल पे क्या है, ट्राइपार्टाइट लेबर मशीनरी। ट्राइपार्टाइट मतलब क्या है, गवर्नमेंट, एम्प्लॉयज़ और एम्प्लॉयर तीनों का मिला के, ठीक है। तो ये चीज़ें राष्ट्रीय स्तर पर त्रिपक्षीय श्रम मशीनरी होती है। इसका इंटरनेशनल लेवल पे पहुंच जाओ, नेशनल के इंटरनेशनल लेवल कॉन्फ्रेंस, सेमिनार कहाँ पर आईएलओ में जो हो रही हैं, ठीक। इसके बाद इंडस्ट्रियल डेमोक्रेसी के बारे में बात करी जाए तो ये इंडस्ट्रियल डेमोक्रेसी क्या होता है, as the exclusive control of productive organisation by their total workforce on the basis of equality of vote, ठीक।
मतलब इसमें जो है आपका जो भी वर्कर्स हैं, टोटल वर्कफोर्स है, उसमें सबकी मतलब वोटिंग बराबर होती है। ऐसा नहीं होगा कि भैया जो नियोक्ता है उसके दो वोट हैं प्रति आदमी और वर्कर जो है उसका एक वोट है प्रति आदमी, तो ऐसा नहीं हो सकता, सबकी वोटिंग बराबर होती है, इसलिए इंडस्ट्रियल डेमोक्रेसी को ये बढ़ावा दे रहा है, ठीक। अब जो फॉर्म है, जो मतलब प्रकार हैं WPM के, वो भी अलग अलग हैं, ठीक, ये इंपॉर्टेंट है, पिछली बार पूछा भी गया है। वर्क कमेटी होती है, बार्गेनिंग, कलेक्टिव बार्गेनिंग होती है, सजेशन स्कीम्स होती हैं, क्वालिटी सर्किल होती है, ठीक। कार्य समिति हो गया, सामूहिक सौदेबाजी हो गई, सुझाव योजनाएं हो गई और क्वालिटी सर्किल हो गया। अब इसमें समझना, ये वर्क कमेटी क्या होता है, अब तो एक तो ये यूनिट लेवल पे होता है जो अभी पहले देखा, ये डिस्क्राइब करता है arrangement for representation of the workers, मतलब वर्कर्स के श्रमिकों के प्रतिनिधित्व की व्यवस्था का वर्णन करती है। कौन? वर्क कमेटी करती है। ऐसे ही डायरेक्टली पूछेगा कि श्रमिकों के प्रतिनिधित्व की व्यवस्था का वर्णन किस में किया जाता है, तो वर्क कमेटी में किया जाता है, समझ लेना। इसके बाद क्या है कि कलेक्टिव बार्गेनिंग यानी सामूहिक सौदेबाजी की बात अगर करी जाए तो वो क्या है, negotiate with the representatives management, ठीक, ऑन इश्यूज लाइक, मतलब रिप्रेजेंटेटिव के थ्रू, प्रतिनिधि के द्वारा नेगोशिएट किया जाएगा, ठीक, समझौता किया जाएगा किस पर, वेजेस पे, वेतन पे, वर्किंग कंडीशंस पे, ठीक है, किस तरीके से जो है काम करने की स्थिति क्या है, इन सब पे जो है वर्कर्स अपना जो है कोई भेजेंगे ट्रेड यूनियन और इन सब लोग को या कोई भी, तो वो सामूहिक सौदेबाजी करेगी, वेतन और सब वर्कर की बात रखेंगे वहाँ पे, ठीक। इसके बाद सुझाव योजनाएं क्या हैं, workers are encouraged to give their suggestion on various issues and problem related to the production and administration. अब देखो यहाँ पर सजेशन स्कीम का मतलब, जैसे आपने कहीं देखा होगा ना कि फीडबैक पेटिका लिखा रहता है, या फिर आप कुछ अपना फीडबैक दीजिए या फिर सुझाव दीजिए कई जगह, तो यहाँ पे भी सुझाव कौन दे रहा है, वर्कर दे रहा है, ठीक। और उनको मतलब उनके लिए इंकरेज भी किया जाता है कि उनको जो है प्रोत्साहित भी किया जाएगा कि भैया आप हमें दीजिए, सुझाव दीजिए कि भैया आपको कौन कौन से जो है प्रॉब्लम हो रही है, किससे, एडमिनिस्ट्रेशन, उत्पादन में या फिर प्रशासन में, सारी चीज़ें। तो ये सब भी इंपॉर्टेंट है ताकि आपका जो है वर्कर का पार्टिसिपेशन माना जाएगा ना मैनेजमेंट, फिर उस हिसाब से मैनेजमेंट अपने स्कीम और कुछ बदलाव करेगा अपने कार्यशैली में। इसके बाद क्वालिटी सर्किल है। क्वालिटी सर्कल क्या होता है, स्मॉल ग्रुप ऑफ पीपल, छः से, छः से बारह मतलब वॉलंटियर होते हैं from the same work area, ठीक। वो मीट रेगुलरली, मतलब लगातार काफ़ी टाइम तक मिलते रहते हैं और आइडेंटिफाई करते हैं, एनालिसिस करते हैं, विश्लेषण करते हैं और सॉल्व करते हैं quality performance related problems in their area of responsibility, ठीक। अब देखो यहाँ पे क्वालिटी सर्कल बना दिया, मान लीजिए किसी ऑपरेशन वाले काम में, ठीक, कोई जूते की फैक्ट्री, उसमें ऑपरेशन वाले ऑपरेशन में वाली जो काम था कि मतलब किस तरह के जूते का कपड़ा लगेगा या जो भी चीज़ें हैं, उन सब में छः से बारह लोग, बारह वॉलंटियर बना दिए गए और उनसे कहा गया भैया एक काम करो, तुम इस ऑपरेशन वाले प्रोसेस में पूरे ये देखो, ये ऑपरेशन वाला प्रोसेस जो है इनका क्या है, वर्क एरिया है, ठीक है, इन छः से बारह वॉलंटियर, और इनसे कहा गया कि आप इसका विश्लेषण करो कि हम इसमें कैसे जो है क्या मतलब इसको ध्यान दो कि कैसे जो है हम इसमें क्वालिटी को बढ़ा सकते हैं, कम कर सकते हैं, कैसे परफॉर्मेंस जो है घट रहा है या बढ़ रहा है, क्या प्रॉब्लम है, इन सबको देखते हुए जिम्मेदारी के साथ में इसकी जो है क्वालिटी बढ़ाई जाए। तो इसको इसलिए क्वालिटी सर्किल बोलते हैं। छः से बारह वॉलंटियर होते हैं इसमें।
ये चीज़ें समझने वाली, ठीक। अच्छा, अब ये सारी चीज़ें हो गई, प्रकार देख लिया, टाइप्स देख लिए, सारी चीज़ हो गई, वर्गीकरण सब कुछ देख लिया। अब ये है कि चैलेंजेस क्या है भाई साहब जो वर्कर पार्टिसिपेशन मैनेजमेंट को कार्यान्वित करने के लिए इंडिया में। तो इसमें देखिए non commitment of management to schemes. अब जो मैनेजमेंट है यानी कि जो नियोक्ता की तरफ से जो लोग हैं, प्रबंधन वाले जो हैं, वो मानते ही नहीं, उनका कोई कमिटमेंट ही नहीं है श्रमिकों, मतलब योजना प्रबंधन की प्रतिबद्धता जो है वो है नहीं इन योजनाओं को जो है उजागर, मतलब इनको प्रोत्साहित करने के लिए, संरक्षण देने के लिए। Alienation of worker arising from the non implementation of the decision. अब क्या है, जो डिसीजन लिए गए, मान लो वर्कर कुछ बात बात हुई तो उस पर अब नियोक्ताओं ने जो है कोई उस पर फाइनली जो है उसको इम्प्लीमेंट नहीं किया, कार्यान्वित नहीं किया, तो ये भी एक चैलेंजेस है। मतलब मान लेते हैं, समझ लेते हैं, लेकिन फिर जैसे ही जो है काम फिर से होता है चालू, तो उसके बाद फिर ये लोग नहीं काम करते हैं, टालते रहते हैं। मैनेजमेंट जो है वो रिलेक्टेंट है टू शेयर इन्फो और even responsibility with the management. मतलब वो मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन ही नहीं देना चाहता। जैसे अभी इस तरह इस सतहीकरण वाली बताई थी ना, सरफेस वाली जो वो है वर्कर्स पार्टिसिपेशन मैनेजमेंट, ठीक, जो सेन जी के द्वारा दी गई है, वैसे ये वहाँ पे क्या था कि इन्फॉर्मेशन का शेयरिंग करना चाहिए वर्कर और नियोक्ताओं के बीच में, लेकिन वो इन्फॉर्मेशन शेयर ही नहीं करते हैं, ठीक। बैरियर्स है such as social status, education, awareness, कहते हैं अरे तुम पढ़े लिखे नहीं हो, तुम जागरूक नहीं हो, तो उनको बताना ही बताया हो मत। मतलब कोई स्कीम आई तो स्कीम मतलब उसको जो है अगर वर्कर्स को पता चल गया तो लोग अधिकार मानेंगे, मांगेंगे, अपना राइट्स मांगेंगे, तो एक काम करो उनको उन तक जो उनको जागरूक ही मत होने दो, ये वाली चीज़ है, ठीक। सोशल स्टेटस, सामाजिक स्टेटस जो भी है उनका, उस हिसाब से कह देंगे अरे तुम नहीं हमारे साथ नहीं बैठ सकते या नहीं कर सकते, ये चीज़ें होती हैं। सेकंड फाइव ईयर प्लान उन्नीस सौ छप्पन से लेकर इकसठ के बीच में जो हुआ, उसने किस पर जोर दिया कि भैया importance of association of management with labour. इसने ये कहा था कि हमें इस चीज़ को समझना चाहिए कि इस चीज़ इसके बात को महत्व का कि एसोसिएशन ऑफ मैनेजमेंट को, ठीक, नियोक्ताओं को लेबर के साथ में काम करना चाहिए, एसोसिएट होना चाहिए, ठीक। ये चीज़ किसने बोली? सेकंड फाइव ईयर प्लान ने बोली। अब इंडिया में WPM क्या है, ये इंपॉर्टेंट है। शॉप काउंसिल पिछली बार शॉप काउंसिल और जॉइंट काउंसिल पूछा जा चुका है, फिर से पूछ सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक। इसमें क्या है, 1975 में क्या हुआ, स्कीम आई शॉप और जॉइंट काउंसिल की, ये बनाई गई, ठीक है। और इसमें जो है applicable to all enterprise in the manufacturing and mining employees, mining employing 500 या उससे ज़्यादा लोग, people in public private cooperative sector और अमेंडमेंट टू द कॉन्स्टिट्यूशन, ठीक। देखिए यहाँ पे कह रहा है कि जो शॉप काउंसिल और जॉइंट काउंसिल उन्नीस सौ पचहत्तर में वाली स्कीम्स आ गई, ठीक, कि ये बनाई जाएंगी। अब इसमें कहाँ कहाँ पे ये बनाई जाएंगी, ये है ऐसे जो भी उद्यम हैं या फिर इंटरप्राइज हैं जहाँ पर 500 से ज़्यादा लोग हैं, चाहे वो सार्वजनिक हो, पब्लिक हो या फिर प्राइवेट हो, ठीक, या फिर कोऑपरेटिव सेक्टर सेक्टर्स हो, सहकारी हो, इन सबको लिया जाएगा। और इसके साथ ही साथ जो है संविधान में भी संशोधन जो किया गया, क्या क्या किया गया वो यहाँ समझ लेते हैं। आर्टिकल तैंतालीस ए आप लोग ने पढ़ा होगा, उसमें क्या कहता है, इसको इंट्रोड्यूस किया गया कि increase productivity, promote industrial peace and inculcate a sense of involvement among the workers, ठीक, ये वाली बात है। तो इन्होंने ये बोल रहे हैं कि संविधान में संशोधन अनुच्छेद तैंतालीस ए को उत्पादकता बढ़ाने के लिए, ठीक, प्रोडक्टिविटी को बढ़ाने के लिए, औद्योगिक शांति को बढ़ावा देने के लिए और कार्य में भागीदारी की भावना पैदा करने के उद्देश्य से पेश किया गया है, ठीक। वर्कर्स कमेटी, वर्क्स कमेटी क्या होती है पहले भी आपको बताया, अब इसको समझ लेते हैं। इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट उन्नीस सौ सैंतालीस के अंतर्गत इसकी धारा तीन सब क्लॉज ए में देखेंगे तो लिखा हुआ है provide for the setting up of works committee. अब वर्क्स कमेटी किसके अंतर्गत होता है? इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट के अंतर्गत होता है। और ये किसका पार्ट मतलब है, वर्कर पार्टिसिपेशन मैनेजमेंट को बढ़ावा देता है, ठीक। अब इसमें देखो, इसमें ये कहाँ पे बनाया जाएगा, सेटिंग अप वर्क कमेटी बनाई तो है, लेकिन किसमें बनाई जाएगी, ये मेन चीज़ है। जैसे यहाँ पे जो है पाँच सौ के ऊपर था, शॉप काउंसिल और जॉइंट काउंसिल बनेंगे तो पाँच सौ के ऊपर लोग हैं, लेकिन वर्क कमेटी किसमें बनेगी, जहाँ पे सौ से ज़्यादा लोग हैं, ठीक, वहाँ पे इनका रिप्रेजेंटेटिव होगा, मैनेजमेंट में जाएगा, जहाँ पे भी सौ या सौ से ज़्यादा वर्कमैन काम कर रहे हैं। एम्प्लॉयज़ एम्प्लॉइंग हंड्रेड और मोर वर्कमैन, तो एम्प्लॉय जो है, जो है यहाँ पे भी जो है वर्क कमेटी बनाई जाएगी। उद्देश्य क्या है यहाँ पर, उद्देश्य ये है कि भेदभाव, to promote the measures for securing and preserving amity and good relation, मतलब वर्कर्स और एम्प्लॉयर जो है, कर्मचारी और जो नियोक्ता है, इन दोनों के बीच में मतलब फ्रेंडली फ्रेंडली गुडी गुडी रिलेशन हो जाए, ये वाली बात है main. The total number of representative in the work committee including those of the employer shall not exceed shall not exceed of twenty. जो टोटल नंबर ऑफ रिप्रेजेंटेटिव है, जो प्रतिनिधित्व हैं वर्क कमेटी के, वो आपके जो है, चाहे वो उसमें एम्प्लॉयर भी मिला लो, इसमें जो है बीस से ज़्यादा लोग नहीं होने चाहिए। And that the number of representative worker, ठीक है, and should not be less than of less than that of employers. मतलब अगर आसान भाषा में बात करें तो बीस से ज़्यादा लोग नहीं हो सकते, और जो नंबर है एम्प्लॉयर का और एम्प्लॉयज़ का, कर्मचारी को, वो लगभग वो सेम होना चाहिए। एम्प्लॉयज़ का एम्प्लॉयर से जा मतलब कम नहीं होना चाहिए, ये वाली बात है। दोनों की मतलब बराबर भागीदारी होनी चाहिए इसमें, ये कहने वाली बात है, ठीक है। अब इसमें देखिए इन लोग की ड्यूटीज़ क्या होती हैं वर्क कमेटी की, कि भैया लाइटिंग, वेंटिलेशन, प्रकाश, वेंटिलेशन, ये सब देखना है, टेम्परेचर, तापमान, स्वच्छता, पीने का पानी, कैंटीन, डाइनिंग, शौच घर, आपका रेस्ट रूम हो गया, medical health care, safe welfare condition, administration of welfare funds, ये सारी चीज़ें इनकी ड्यूटीज़ होती हैं, ठीक। और, और क्या है कि एजुकेशनल रिक्रिएशनल कराना है, प्रमोट हारमोनियस Industrial Relation, मतलब कि आपका सामंजस्यपूर्ण औद्योगिक संबंध को बढ़ावा देना है, सामान्य हितों की बात करना है, ठीक, discuss matter of common interest. अब यहाँ पे संयुक्त प्रबंधन, यहाँ पे सामान्य हितों की बात करना है, ये सारी किसकी ड्यूटीज़ हो गई आपकी, ये आपकी हो गई यहाँ पे वर्क कमेटी की, ठीक। इसके बाद जो हम लोग किस पे आ जाएंगे, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ज्वाइंट मैनेजमेंट काउंसिल पे आ गए हैं, संयुक्त प्रबंधन परिषद में आ गए हैं। Could be set up in the undertaking employing at least पाँच सौ वर्कर। अब यहाँ पे भी पाँच सौ से वर्कर हैं। वर्क्स कमेटी में जो था वर्क्स, काम जो समिति है उसमें क्या था, सौ था। बाकी जो है आपका शॉप काउंसिल, ज्वाइंट काउंसिल और अब जो है जॉइंट मैनेजमेंट काउंसिल जेएमसी, इसमें भी जो है पाँच सौ के ऊपर वर्कर्स होंगे, वहाँ पे इसको बनाया जाएगा, ठीक, जहाँ पे वर्कर्स एम्प्लॉयज़ काम कर रहे हैं। इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य है कि ट्रस्ट बनाना, ठीक, प्रमोट करना cordial relation between the management and the labour, और जिससे कि जिसकी वजह से उत्पादकता बढ़े, वर्कर्स की ट्रेनिंग हो in understanding sharing responsibility, responsibility की भी जिम्मेदारियों का भी एहसास हो, ठीक। उद्देश्य क्या है? प्रबंधन और श्रमिकों के मध्य आपसी विश्वास का निर्माण, मतलब कि दोनों के बीच में खूब ज़्यादा ज़्यादा जो है विश्वास होना चाहिए, सौहार्दपूर्ण संबंध होने चाहिए और जिम्मेदारियों को जो है साझा करना चाहिए एक दूसरे के ऊपर, जो है अच्छे से अच्छा जो है ट्रेनिंग करनी चाहिए, वर्कर्स को देनी चाहिए, ठीक। कंसल्टेटिव बॉडी है, सलाहकार निकाय होता है ये जॉइंट मैनेजमेंट काउंसिल, और ये management shares info to the JMC. अब जो मैनेजमेंट है नियोक्ताओं की तरफ से जो प्रबंधन कर रहे हैं वो जेएमसी के साथ में जो है इन्फॉर्मेशन साझा करते हैं अबाउट द किससे रिलेटेड, मार्केट क्या चल रहा है, आपका प्रोडक्शन कितना है, बैलेंस शीट क्या चल रही है, प्रॉफिट एंड लॉस का क्या स्टेटमेंट है, अभी क्या चल रही है वहाँ पर। अदर और भी कुछ जो प्रशासनिक रिस्पॉन्सिबिलिटी है, जैसे कि सेफ्टी मेजर्स हो गए, वेलफेयर मेजर, कल्याणकारी वाले हो गए, सुरक्षा वाले मेजर्स हो गए, वोकेशनल ट्रेनिंग हो गए होने हो गई, यानी कि व्यावसायिक प्रशिक्षण हो गया, शिक्षुता यानी कि आपका अप्रेंटिस हो गया, ये सारी चीज़ें भी कौन देखता है, ये आपका जेएमसी के थ्रू होता है, ठीक, जो प्रशासनिक वाले काम है। इसमें इसके अलावा साइज जो है जेएमसी का वो बारह से से ज़्यादा मतलब ज़्यादा नहीं हो सकता, ठीक, बारह लोग का ही होगा। आउटसाइड मेंबर जो है वो बी पच्चीस परसेंट से ज़्यादा नहीं हो सकते हैं, ठीक है। तो पच्चीस परसेंट, अच्छा चलो सी टैट का क्वेश्चन है बहुत सिंपल सा, पच्चीस परसेंट अगर ये जवाब कोई नहीं दे पा रहा तो उसको सी सैट में वाकई में बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, ठीक। पच्चीस परसेंट ऑफ ट्वेल्व करना है तो कितना आएगा आंसर, प्लीज़ बता दो, मतलब ये तो बहुत ही मतलब हलवा क्वेश्चन है, ठीक। JMC were meant to be voluntary and consultative, जो जेएमसी बनाई गई है ये स्वैच्छिक और परामर्शी होने के लिए गठित किया गया है और इसमें वर्कर डायरेक्टर भी होता है। इस ये नॉमिनी होता है of the recognise union representing workers at the board of direction of an organisation. जो उस, उस ऑर्गेनाइजेशन या संगठन है उसका बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स होंगे, ठीक। उस बोर्ड ऑफ डायरेक्टर में वर्कर्स की तरफ से कौन रिप्रेजेंटेटिव होगा एज ए डायरेक्टर, तो उसको बोलते हैं वर्कर डायरेक्टर। सब में आ गया, वेक्टर वर्कर डायरेक्टर उसको बोलेंगे। ज्वाइंट कंसल्टेटिव मशीनरी होती है, ये क्यों बनाई गई है, was to setup setup to facilitate common and cooperation between, ठीक, facilitate common and cooperation between government and its employee, ठीक। तो इसमें मतलब ये है कि संयुक्त सलाहकार तंत्र या फिर मशीनरी सरकार और उसके कर्मचारियों के बीच में आम सहमति और सहयोग की सुविधाजनक बनाने के लिए स्थापित किया गया है। किसको? Joint select joint consultative machinery को, ताकि मतलब जो है इसमें कॉपरेशन गवर्नमेंट और एम्प्लॉयज़ के बीच में हो सके, ठीक, गवर्नमेंट ऑफ एम्प्लॉयज़ के बीच में हो रही है। यहाँ पे नियोक्ता यानी कि जो जो ओनर है या फिर उस तरीके से नियोक्ता के उसमें नहीं है, यहाँ गवर्नमेंट की बात हो रही है, ठीक। सुविधाजनक बनाने के लिए स्थापित किया गया मशीनरी सरकार और उसके कर्मचारी, ठीक। और ये कब सेटअप किया गया था जॉइंट कंसल्टेटिव मशीनरी? 1966 में। ये हो गई सारी बात इससे रिलेटेड। इसके बाद क्या, on the basis of the recommendation of the second pay commission, जो अब अभी कौन सी लेटेस्ट आई थी, सेवन्थ पे कमीशन, तो जो सेकंड पे कमीशन थी उसने कुछ जो है uh, वो दिया था, ठीक है, सिफारिश करी थी कि uh, जो prime motive to facilitate common between, prime motive जो है फैसिलिटेट करना है हमें common between cooperation between government and its employee. ये किसका प्राइम मोटिव है? आपका ज्वाइंट कंसल्टेटिव मशीनरी का, ठीक है। तो मतलब शायद आवाज़ चली गई थी मुझे लग रहा फिर से। देखिए इसमें क्या है, ये कुछ माइक में प्रॉब्लम थी, अब नहीं है, ठीक है। देखिए इसमें क्या हो रहा है कि आपका जो ये सेकंड पे कमीशन है, प्राइम मोटिव इसका क्या है, फैसिलिटेट करना है आपका between government and its employee, cooperation होगा यहाँ पे, ठीक। ये किसका, ज्वाइंट कंसल्टेटिव मशीनरी का। इस ये तीन टीयर का होता है, मतलब कि ऑफिस के लेवल पे, डिपार्टमेंट के लेवल पे और आपका नेशनल लेवल पे, ठीक आपका। और इसके बाद क्या है, मीटिंग हेल्ड जो होती है इसकी वंस एटलीस्ट एक बार होनी चाहिए चार महीने में, तो जो है तीन बार साल में तो एटलीस्ट होनी ही चाहिए। समझ में आ गया। अब शॉप काउंसिल क्या है, शॉप काउंसिल जो है दो टीयर की होती है, जैसे ये थ्री टीयर का था ज्वाइंट कंसल्टेशन मशीनरी, वैसे शॉप काउंसिल जो है वो दो टीयर की है। उन्नीस सौ पचहत्तर में इसको लाया गया। शॉप काउंसिल मतलब फ्लोर लेवल पे होता है ये, सबसे नीचे वाला। और appointment of shop council in each department और शॉप ऑफ एन इंटरप्राइज, या फिर तो हर डिपार्टमेंट या फिर हर शॉप यानी फ्लोर इंटरप्राइज का जो भी ग्राउंड मतलब फ्लोर लेवल है उस पर तो जो है आपका कौन रहेगा, शॉप काउंसिल होनी ही होनी चाहिए, ठीक है। और उसके बाद इक्वल नंबर ऑफ रिप्रेजेंटेटिव होते हैं इसमें एम्प्लॉयर और वर्कर्स के दोनों ही दोनों। इसमें आप लोगों ने पहले पढ़ा कि पाँच सौ ज़्यादा इसमें होगा, उसमें होगा फ्लोर या फिर शॉप काउंसिल बनाई जाएगी और उसमें ढाई सौ ढाई सौ ठीक हो गए, मतलब या इससे मतलब ज़्यादा है, मतलब छः सौ है तो तीन सौ तीन सौ हो जाएंगे, दोनों मतलब बराबर रहेंगे। मतलब ये नहीं है कि पूरे ही लोग हो जाएं, मान लीजिए बीस की कमेटी बनाएगी तो दस दस हो गए, ठीक है, एम्प्लॉयर भी और आपका एम्प्लॉयज़ भी। और इसका जो फंक्शन होता है दो साल के लिए होता है और ये एक बार महीने में कम से कम मिलता है। तो कितनी बार में साल में एक बार मिल सकता है, बारह बार कम से कम। और इसका जो अध्यक्ष होता है वो नामित किया जाता है, किसके द्वारा, मैनेजमेंट के द्वारा नामित किया जाता है शॉप काउंसिल का। अब देखो ये नॉमिनेशन किसके हाथ में दे दिया, वर्कर, ये मैनेजमेंट के हाथ में, यानी प्रबंधन के हाथ में, यानी कि नियोक्ता के हाथ में। तो ये भी थोड़ा सा देखने वाली बात है कि यहाँ पे थोड़ा सा अपर एज किसके पास है, आपका नियोक्ता के पास में। वाइस चेयरमैन जो है वर्कर के द्वारा किया जाता है। भाई वाइस चेयरमैन ही क्यों वर्कर, लेकिन अब जो रूल है उसको वहीं पढ़ते हैं। ठीक, decision are implemented within a month, और जो भी डिसीजन लिए जाएंगे उसको कार्यान्वित किया जाएगा एक महीने के अंतर्गत। इसका उद्देश्य क्या है, असिस्ट करता है मैनेजमेंट को इन अचीविंग प्रोडक्शन टारगेट, जो भी उत्पादन करना है उसका टारगेट, उत्पादकता को बढ़ाना, दक्षता यानी कि एफिशिएंसी को बढ़ाना, एलिमिनेट करना वेस्टेज, वेस्टेज को जो भी है, अपव्यय को समाप्त करना, और utilising capacity and man power to optimum level. जो भी कैपेसिटी है, मान लीजिए किसी मशीन की कैपेसिटी है कि 100 लीटर जो है आपका कोई कुछ भी पानी निकालने का या जो भी है, तो वो 100 से ऐसा ना हो कि यार 10 ही लीटर निकल रहा है, क्योंकि मशीनरी तो पूरी चल रही है, तो यार 10 लीटर कर रहे हैं तो नुकसान में जा रहा है। साथ ही साथ जो मैन पावर है, अगर मैन पावर जो है सौ वाटर लीटर, 100 लीटर ऑफ वाटर निकालने के लिए, तो हमें ऐसा नहीं होना चाहिए कि 10 ही लीटर निकले। तो ये सब चीज़ें देखना पड़ता है, दक्षता देखनी पड़ती है, प्रोडक्शन देखना पड़ता है, प्रोडक्टिविटी देखना पड़ता है। प्रोडक्शन और प्रोडक्टिविटी में दिक्कत क्या है, मतलब कि अगर कंपेरिजन पूछा जाए कभी, तो प्रोडक्शन मान लो अगर किसी मशीन का जो है 100 के जी है, तो प्रोडक्टिविटी क्या होगा कि 100 के जी अगर ये हो जाए किसी टाइम फ्रेम में, तो ये प्रोडक्टिविटी हो जाएगी। ठीक, तो ये एब्सोल्यूट नंबर होता है, ये रेट होता है, थोड़ा सा ये समझने वाला है। ये रेट को दर्शाता है प्रोडक्टिविटी को, और प्रोडक्शन जो है वो एब्सोल्यूट नंबर या फिर अमाउंट को दर्शाता है। ठीक, इसके अलावा क्या है, जॉइंट काउंसिल जो होती है, जॉइंट काउंसिल सॉरी, ये सिंगल प्लांट के लिए भी हो सकती है। जैसे मारुति सुजुकी का जो है गुड़गांव में मनीषा वाला प्लांट है, तो उसमें जॉइंट काउंसिल होगी। ये 1975 चालू हुई है। इसकी अध्यक्ष जो है यूनिट के मुख्य कार्यकारी होते हैं। चेयरमैन कौन होता है, chief executive of the unit. जो भी यूनिट है जिसके अंदर ये जॉइंट काउंसिल बनाई गई है, इसके चेयरमैन जो है चीफ एग्जीक्यूटिव जो है उस यूनिट के जो होंगे वो चेयरमैन होंगे। वाइस चेयरमैन कौन होंगे, जिसको कि वर्कर जो है नॉमिनेट करेंगे यहाँ पर भी। ठीक, ये कम से कम 3 महीने में एक बार मिलते हैं। और उनका फंक्शन क्या है भैया, production, productivity, achieve efficiency, eliminate wastage, arrest absenteeism, ensure safety measures. वही सारी चीज़ें, उत्पादन, उत्पादकता, चर्चा, दक्षता हासिल करना, अपव्यय को समाप्त करना, यानी कि वेस्ट को, अनुपस्थिति को कम करना, लोग जो है गायब हैं, एब्सेंट हुए जा रहे हैं वर्कर्स, उनको कम करना, सुरक्षा उपायों को सुरक्षित करना, इंडस्ट्रियल डिसिप्लिन। अब देखिए ये वाला पार्ट हमारा आपका यहीं पे खत्म होता है। अगले पार्ट में हम लोग देखेंगे इंडस्ट्रियल डिसिप्लिन से। जय हिंद, जय Bharat, all the very best है।